वीडियो में आगे बनने से पहले मेरे चनल पर OPPO F21 PRO का giveaway लाइव है अगर आप नए है और आपने पार्ट्समेट नहीं किया है पार्ट्समेट कीजिए लिंक आपको डिस्क्रप्शन में मिरी जाएगी OPPO F21 PRO इसकी मने आपको अन्बॉक्सिंग दी है गिव अवे दिया है और इसकी अन्बॉक्सिंग मने आपको All India सबसे पहले दी है ये स्मार्ट्फोन दोस्तों काफी तगड़ा है इसके मैंने आपको अना compare वीडियो दे दिया Vivo V23 के साथ में, Reno7 के साथ में भी लेकिन वहाँ पर कुछ लोगों की comment ऐसी है कि हमें ये स्मार्ट्फोन Reno6 के साथ में लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए हाला कि Reno6 अब एक साल पुराना होने को आ गया है लेकिन फिर भी market के अंदर अपनी बहुती तगड़ी जगया बना के आज भी बैठा है और कहिना कहिना या न वो Reno7 से एक अपग्रेड है आज की वीडियो में मैं आप से बात करने वाला हूँ कि आपको Oppo F21 Pro लेना चाहिए या फिर एक साल पुराना Reno6 लेना चाहिए दोनों के अंदर क्या क्या डिफ्रेंसिस है और दोनों में से आपके लिए best value for money कौन साफ भाएगा इसे के बारे में आज हम बात करने वाले हैं जैहिन दोस्तों मेरा नाम है दीपक और आपका स्वागत है Android गुरीजी में काफी लोग वीडियो को देखते हैं वीडियो को लाइक करते हैं कॉमेंट करते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं पसंद आती है वीडियो सब्सक्राइब कीजिए बैल आइकन को अलपर सेट कीजिए ताकि आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुन जाए पहला एक स्मार्टफोन ने जहां पर आपको फाइबर ग्लास लेदर दिया गया है ये दोस्तों अपने आप में काफी तगड़ा है इसकी जो फिनीशिंग है ना वो नहीं तो प्लास्टिक है न ग्लास ये आपको एक तरह से लेदर जैसी फिनीशिंग को महसूस करता है ये द डाइमंड्स आपको नजर आते हैं, 185 ग्रैम का है, यहाँ पर आपको पीछे ग्लास मिलता है दोस्तों, और जो फ्रेम है वो मैटल का है, कम्पलीट बॉक्सी डिजाइन है, सिंगल बॉटम फाइनिक स्पीकर है, लेकिन यहाँ पर आपको 3.5 mm जैक नहीं मिलता है, यह दोस् दोस्तों की जो रैनो 6 है उसने ग्लास और मेटल के साथ में काफी तगड़ा काम किया है, लेकिन जो F31 Pro है, वहाँ पर एक अपनी अलग जगह है दोस्तों, लैदर वाली फिनिशिंग, तो यह कम्पलीटली एक कस्टमर पर डिपेंड करेगा कि उसकी प्रायोटी क्या है, मे अब यहाँ पर फरक क्या है, देखें दोस्तों, जो F21 Pro है न, यहाँ पर स्क्रूंट बड़ी रेशियो 85% का है, यानि कि बैजल्स और चिन थोरी सी बड़ी है, रैनो 6 का है 91.7 यानि कि अप्रॉक्सिमेट 92% बैजल्स चिन एकदम छोटी छोटी है, अगर आब बात करते है डिस्प्ले क्वालिटी की वो मकूंगा की बैजल्स और चिन के अलावा एड़ जैक सेम है, चलिए अब हम बात करते हैं पर्फॉर्मेंस के बारे में, क्योंकि पर्फॉर्मेंस, स्पेसिफिकेशन, प्रॉसेसर, यह एक ऐसा सवाल है, एक ऐसा कॉस्चन मार के न, कि फोन यहीं पर आकर खत्म होती है, F21 Pro, Qualcomm, Snapdragon 680, 6NM fabrication पर आधारित है, यहाँ पर आपको एक variant मिलता है, 8GB, 128GB का, LPDDR4 XRAM, UFS 2.2 के साथ में, out of the box आपको यह Android 12 पर मिलता है, 2,80,000 से उपर आपको एंधितू बैंचमार्क मिलता है, ब्लॉट वेर, प्रेंस्टॉल्ड एप, यह स सेटिंग्स पर, मेडियम हाई सेटिंग्स पर आप खेल पाएंगे, कोई तरह का frame drop, lag, jitter ऐसा नजर नहीं आता है, एक time period तक, 2-3 गटा gaming करने के बाद में, फोन थोड़ा heat up हो जाएगा, और थोड़ा थोड़ा आपको frame drop आना चालू हो जाएगे, यह प्रोसेसर एक gaming centric प् करता है, HDR का support नहीं करता है, YouTube वीडियो, Netflix, Prime, आप कहीं पर भी 4K, HDR, यह सब चीजे नहीं देख पाएंगे, तो display का कहीं न कहीं एक viewing experience आप कहां लेंगे, जब आप 4K नहीं देख पा रहे हैं, हना, तो यह कुछ limitations है, Snapdragon 680 की, day to day life के अंदर, एक normal use के अंदर, ठीक ठाक है, ल आप से बात करता हूँ, Reno6 की, MediaTek, Dimensity 900, यह एक 5G प्रोसेसर है, यानि कि यह फोन 5G है, एक बहुती बड़ा फरका पर आ गया, F21 Pro, एक 4G फोन है, Reno6, 5G फोन है, यहाँ पर भी एक ही वेरेंट है, 8GB, 108GB का, 4X RAM है, UFS 2.1 है, एन्थे तो बैंचमार्क, 4,20,000 का, यानि कि ल करता हूँ, Medium to High Settings पर आप गेम कर पाएंगे, COD की बात करते हैं, Various Settings पर आप गेमिंग खेल पाएंगे, और आज तक मुझे मैंने इसको लगबग 6-8 मैंने यूज किया था, फिर मैंने इसको दे दिया था, हाना, तो इसके अंदर मुझे कभी भी कोई frame drop, lag, heat issue ऐसा नजर न condition के अंदर, Snapdragon 680 recommended नहीं है, चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं, camera के बारे में, और rear camera, दोनों का primary sensor, 64 megapixels का, एक normal sensor है, omnivision का sensor है, इसके अलावा, जो F21 Pro है न, यहाँ पर आपको दो का micro sensor और दो का dev sensor मिलता है, यहाँ पर micro sensor आपको देखना होगा कि आपके काम आता है, र बाकि हमारे लिए तो as a fun हो सकता है, एक दो दिन काम ले लिया आप, इसके बाद गया, इसके अलावा, 32 megapixels का selfie camera, Sony IMX709 के साथ में, और यह दोस्तों, अपने आपके अंदर एक तकड़ा flagship sensor है, लेकिन, front और rear, दोनों में आप 4K वीडियो recording नहीं कर बाते हैं, जो rear camera है न, वो काफी ठीक ठाक है, मैं कहोंगी, average quality देता है, लेकिन जो selfie camera है, उसकी दोस्तों, dynamic range, face वगरा, काफी तगड़े आते हैं, skin tone वगरा, काफी तगड़ी आती है, इसकी जो camera shots है न, मैं आपको आगे बताता हूँ, इसके अलावा, जो Reno6 है न, वहाँ पर 64 का आगया प्राइम camera, यह Sony का है, IMX 615, लेकिन अब यहाँ पर एक बहुती clear बात करने वाला हूँ मैं, कि जो Reno है न, यह rear camera के अंदर आपको 4K 30fps देता है, selfie के अंदर 4K का support नहीं है, अब एक बहुती clear सी बात, कि अगर आपका rear camera से वीडियो ग्राफिक का काम ज़्यादा रहता है, आप 4K के अ F21 Pro, आपको एक budget segment के अंदर एक flagship level की selfie quality दे बाएगा, दोनों की camera app, दोनों के camera shots, यह मैं share कर चुका हूँ, आप देख सकते हैं दोस्तों, selfie के अंदर F21 Pro, आपको एक बहुतर quality देता है, rear camera से photography लगबग सेम है, वीडियो ग्राफिक करनी है, rear camera से Reno6, selfie लेनी है, F21 Pro, तो स्मार्टफोन की battery और price segment आपके सामने डिस्पले पे show कर रहा हूँ दोस्तों, अब हम बात करते हैं, मेरे personal opinion की दोनों स्मार्टफोन को दिखते हुए, देखे दोस्तों, अगर हम वैसे बात करें न, तो हर segment के अंदर Reno6, यह कही ना कही F21 Pro से काफी बहतर है आज भी, एक तो तो काफी इसका तगड़ा लगता है, leather वाली जो filling है न, वो काफी तगड़ी आती है, इसके अलवा, अगर आप एक selfie level है, आपको एक flagship level की selfie चाहिए, उस case में आप F21 Pro ले सकते हैं, और मैं सिद्धी से बात कहूँगे, अगर आप एक medical instrument है न, क्योंकि मैं बार-बार medical को टार आपके नहीं है, उस case के अंदर, सभी feature के अंदर दोस्तों, Reno6, F21 Pro से हर चीज के अंदर भैतर है, और आपको पता है न, कि मैं हर comment पड़ता हूँ, तो अगर आपके कोई सवाल, सुजाओ, feedback रहते हैं, तो आप मुझे comment कर सकते हैं, Instagram पर डैक लिए DM कर सकते हैं, वहाँ पर आपको मेरतब से reply मिल जाएगा, F21 Pro का giveaway हमेरे जाले पर live है, अगर आप नहीं हो और आपने पार्ट्सपर्ट नहीं किया है, पार्ट्सपर्ट कीजिए, link आपको description में मिल जाएगी, वीडियो दोस्तों, like कीजिए, नहीं है, subscribe कीजिए, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीड कीजिए, कीजिए, जाहिन!